Hello friends, welcome to Stock Roms. और आज जो है हम बात करेंगे power tool के ऊपर। power tool का जो sharing वाला फीचर है उसके ऊपर एक नया अपडेट आ चुका है। तो पहले जैसे कि आप जानते थे तीन पीसी में शेयर करने की लिमिट दी हुई थी, तीन पीसी से ज़्यादा में ये लॉगिन नहीं होता था। तो अब क्या हुआ है, इसमें एक नया अपडेट आ चुका है जिसमें आप लोगों को अनलॉक टूल जिस तरीके से लॉगिन होता है, तीन तीन घंटे में आप pc Change कर सकते हो, तो उसी तरीके का अपडेट जो है power tool में भी आ चुका है। तो अब इसमें क्या होगा, आप power tool में भी तीन घंटे होने के बाद दूसरा पीसी लॉगिन कर सकते हो, फिर तीन घंटे के बाद दूसरा पीसी लॉगिन कर सकते हो। मतलब ये जो है नया अपडेट आ चुका है, तीन तीन घंटे गैप में आप power tool को लॉगिन कर पाओगे। तो ये कुछ अपडेट है, मैं आप लोगों को इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में ले जाके दिखा देता हूँ किस तरीके से जो है इसका आया है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये कुछ ऑफिशियल वेबसाइट है जीएसएम फॉर्म वाली, और उसमें यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे किए हैं लोगों ने, उनका यहाँ पे आंसर वगैरह दिया गया है। power tool क्या है और कितने का है और कितने दिन के लिए, ये सब क्वेश्चन यहाँ पे किए गए हैं। जिसमें से एक क्वेश्चन ये भी है, क्या मैं अपना कंप्यूटर चेंज कर सकता हूँ या दूसरे कंप्यूटर पर भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। ये एक क्वेश्चन है, तो इसमें आप लोग साफ साफ देख पाओगे। जी हाँ, आप हर तीन घंटे में अपना कंप्यूटर हार्डवेयर आईडी चेंज कर सकते हैं, पर एक साथ एक एक्टिवेशन पर दो कंप्यूटर नहीं चला सकते। मतलब आप सेम आईडी पासवर्ड वाला टूल किसी दो कंप्यूटर में एक साथ नहीं चला सकते। एक टूल है तो एक ही कंप्यूटर में चलेगा, बाकी आप तीन तीन घंटे में अपना pc Change कर सकते हो जैसे अनलॉक टूल में होता है। तो ये कुछ अपडेट है फ्रेंड, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। और यहाँ पे अगर आपको किस तरीके से चेंज करना है अपनी हार्डवेयर आईडी और किस तरीके से शेयर करना है उसके बारे में एक वीडियो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, या फिर आप यहाँ पे देख सकते हो इस वेबसाइट पे भी आप लोगों की वीडियो दिया हुआ है, मैं लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा। तो इस तरीके की कुछ अपडेट है इसमें, तीन घंटे pc Change कर पाओगे। ये था आज का अपडेट, पसंद है तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट।